तो आज हम लोग कुछ पढ़ने वाले नहीं हैं, आज हम लोग ये जानेंगे कि जो YouTube membership 30,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर होने के बाद देता है वो मुझे अभी 3600 भी कंप्लीट नहीं हुआ है और मुझे वो membership दिया है। तो ये कैसे हुआ और क्यों दिया है, तो आज हम लोग इसी के बारे में जानेंगे। तो वंदे मातरम, मैं rp Pandey khurpati group में आप सबका स्वागत करता हूँ। आइए आज के वीडियो को शुरू करें। तो मुझे आज से 10-15 दिन पहले मेल आया कि आप membership के लिए एलिजिबल हैं। तो मुझे लगा कि ये फेक न्यूज़ है या फेक मेल होगा, क्योंकि मैं जानता था कि सिंपल से बात है 30,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर होना चाहिए membership के लिए, या फिर गेमिंग चैनल है तो 1000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर चल सकते हैं। लेकिन मेरा तो गेमिंग चैनल है नहीं, ये educational channel है, तो और वो भी अभी 3600 भी कंप्लीट नहीं है, उससे भी अभी कम ही है, तो ये कैसे हो सकता है। तो मैं उसे इग्नोर कर दिया और ऐसे वीडियो अपना अपलोड करते रहा। तो वीडियो अपलोड करते करते उसको जाके टाइटल, थंबनेल, ये सब चीज़ों करने में बीच बीच में मैं चैनल को और भी नीचे तक देखते रहता हूँ कभी कभी। तो उसमें बार बार वहाँ पे ऑप्शन दे रहा था कि इसको एक्टिवेट करिए। तो मैंने सोचा कि चलिए चेक कर लिया जाए क्या होता है, ऐसे अगर सही है तो सत्य होगा, असत्य होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो वहाँ पे मैंने चेक किया और एक दिन उस पर जो जो कुछ मांगते गया वो मैंने किया, और फिर अगले दिन देखा कि मेरे चैनल पे ज्वाइन बटन एक्टिवेट हो गया है। तो मैं सोचा कि ये कैसे है, तो फिर से मैं उसके मिनिमम एलिजिबिलिटी जो होता है membership का वो देखा। तो वहाँ पे देखने के बाद फिर वही बातें जो आप देख पा रहे हैं कि 30,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर चाहिए और ये मेरा है नहीं, या गेमिंग चैनल है तो 1000 से ज़्यादा, तो ये तो दोनों ही नहीं है। तो फिर मैं सोचा कि तब फिर ये मुझे कैसे मिल गया। तो फिर उसको और आगे जब मैं बढ़ा तो नीचे मैंने देखा कि वहाँ पे एक नोट लिखा हुआ है कि आप कुछ चैनलों पे 30,000 से कम भी सब्सक्राइबर हैं तो आप देख सकते हैं वहाँ पे आपको membership मिल सकता है, वहाँ पे आपको वहाँ पे ज्वाइन बटन दिख सकता है। तो और वहाँ पे क्या है, तो वो कुछ अपना मतलब कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं, कर रहे होंगे कुछ एक्सपेरिमेंट, तो हो सकता है उस कुछ में मेरा चैनल भी आ गया हो, तो शायद इसीलिए मिला हो। वैसे कोई बात नहीं है, जो भी हो। हालांकि फ़िलहाल मैं उसको ऐसे ही एक्टिवेट तो किया हूँ, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं अभी जैसे ही फ्री कोर्स करा रहा हूँ अभी वैसे ही चलते रहेगा अपना, हमेशा फ्री कोर्स ही अभी चलते रहेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो मैंने एक्टिवेट ऐसे कर दिया है, उसके लिए कुछ अभी स्पेशल मैं वैसे नहीं कर रहा हूँ, बस मैं चेक कर रहा था, टेस्ट कर रहा था, तो वो है membership, वो ज्वाइन बटन आपको दिख रहा होगा। पर जैसे ही कोर्स हम लोग का चल रहा था, अपना क्लासेस चलते रहेंगे और आपका कोर्स कंप्लीट कराया जाएगा, पूरा आपका कोर्स कंप्लीट होगा। तो वीडियो को आप ध्यान से देखते रहिएगा। तो जो भी हो ठीक है, देखते हैं आगे क्या-क्या होता है। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।